आज के इस वीडियो में मैं आपको अम्ल और क्षार में अंतर इस तरह से याद कराने का प्रयास करूंगा कि जीवन भर आप अम्ल और क्षार में अंतर नहीं भूल पाएंगे। देखिए, बहुत ही बेहतरीन तरीके से और बेसिक लेवल से हम इसे समझने वाले हैं। देखिए, अम्ल किन्हें कहते हैं? आपने नींबू देखा होगा, ठीक है, तो नींबू का जो रस है वहाँ खट्टा होता है। किस तरह का होता है उसका स्वाद? खट्टा। तो जो स्वाद में खट्टे होते हैं, ध्यान से समझिएगा वर्ड को, एक ही वर्ड से सारे अंतर कवर होने वाले हैं। स्वाद में जो खट्टे होते हैं उन्हें कहा जाता है अम्ल, ठीक है। और जो कड़वे होते हैं या तीखे होते हैं, ठीक है, तो उन्हें कहते हैं क्षार। यदि आप क्षार का उदाहरण देखना चाहते हैं तो समझिए कि जो आपने आपके घर में साबुन या सोडा देखा होगा, उसमें क्या पाया जाता है? उसमें पाया जाता है क्षार। तो यहाँ कड़वे या तीखे होते हैं। अब ये स्वाद में कैसे होते हैं? कड़वे या तीखे, ठीक है। तो पहला अंतर यहीं से बनेगा आपका कि ये स्वाद में खट्टे होते हैं और ये स्वाद में कड़वे या तीखे होते हैं। दूसरा जो आपका पॉइंट बनने वाला है, देखिए एक पत्र होता है लिटमस पत्र। लिटमस पत्र एक तरह का कागज है। तो यहाँ दो तरह का कागज मार्केट में मिलता है, लाल और नीला, ठीक है। जो वैसे बहुत सारे के मिलेंगे, पर अम्ल और क्षार की पहचान करने के लिए दो तरह के आपको लिटमस पेपर की आवश्यकता होगी, एक लाल और नीला। ध्यान से समझिएगा, ये जो नीला यदि आपने पेपर लिया, आप मार्केट से ले लीजिएगा, यहाँ से हमें उपलब्ध नहीं हो पाया है, इस कारण से मैं प्रैक्टिकली नहीं बता पा रहा हूँ। तो यदि आप नीले लिटमस पेपर को लेंगे और नींबू के रस में उसे डुबाएंगे तो वहाँ नीले से तुरंत क्या हो जाएगा? लाल हो जाएगा। तो दूसरा पॉइंट आप कह सकते हैं कि अम्ल नीले लिटमस पत्र को क्या कर देता है? लाल। उसी तरह यदि आप साबुन में लाल लिटमस पत्र को डुबाएंगे, किसको? लाल को, तो ये कर देगा लाल को नीला। तो पहला पॉइंट देखिए, नोट्स आपको बहुत ही हैंड राइटिंग के लिखे हुए मिलने वाले हैं, तो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, मैं सिर्फ आपको अभी यहाँ पर समझा रहा हूँ। तो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं अम्ल, और क्षार लाल को नीला करते हैं, ठीक है। इसके बाद में जो अम्ल है वहाँ स्वाद में खट्टे होते हैं, जैसा पता है, और इनका जो पीएच मान होता है, जो भी खट्टे पदार्थ है उनका पीएच मान सात से कम होता है। तो सात से कम जिनका भी पीएच मान है वो है अम्ल, और सात से अधिक वालों का जो मान है रहेगा पीएच मान, वो रहेंगे क्षार। तो इनका पीएच मान सात से कम होता है और इनका पीएच मान सात से अधिक होता है। ये तीसरा पॉइंट है। और जब हम अम्ल को जल में घोलते हैं तो यहाँ हाइड्रोजन धन आयन देता है। क्या देता है? जल में घोलने पर हाइड्रोजन धनायन या फिर हाइड्रोनियम आयन देता है। और यहाँ जल में घोलते हैं तो ओ एच ऋण आयन देता है। अभी तक आपके चार पॉइंट हो चुके हैं। पहला क्या बोला हमने कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं। अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं, यहाँ लाल को नीला कर देते हैं। इनका पीएच मान सात से कम होता है और इनका पीएच मान सात से अधिक होता है। तथा ये क्या करते हैं, जल में घोलते हैं तो हाइड्रोजन धनायन देते हैं और ये जल में घुलने पर OH ऋण आयन देते हैं। पांचवा जो है, अम्ल क्षारों को उदासीन करके लवण एवं जल बनाते हैं। ध्यान से समझिए, अम्ल क्षारों को उदासीन करते हैं और क्षार अम्ल को, तो अम्ल क्षारों को उदासीन करके लवण एवं जल बनाते हैं और क्षार भी अम्ल को उदासीन करते हैं। पॉइंट में फर्क इतना है कि हम बोलेंगे कि अम्ल क्षारों को उदासीन करके लवण एवं जल बनाते हैं और क्षार अम्ल को उदासीन करके लवण एवं जल। तो अब देखिए आपको यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट नजर आ रहा होगा, अम्ल और क्षार में अंतर बढ़िया से कंप्लीट करिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, हर साल पूछा भी जाता है, दो नंबर में पूछता है कभी-कभी, कभी चार नंबर में। तो मैंने आपको पाँच पॉइंट बताने के प्रयास किए हैं, तो बढ़िया से कंप्लीट कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और महत्वपूर्ण प्रश्न।